नमस्कार, आपके साथ मैं हूं दीपिका। चाहत शो में सबसे ज्यादा दिखती है, सबसे ज्यादा कंटेंट भी दे रही है। अब किचन में जो लड़ाई हुई, असल में वो हाथापाई तक पहुंच गई और चूम को लोग जो है विलेन की तरह देखने लग गए हैं। कल तक चूम ने अपने स्टैंड लिया था, तब लोग उनकी तारीफ कर रहे थे, लेकिन एक सिनेरियो कैसे आपकी इमेज को बदल सकता है वो इस प्रोमो जो सामने आया है उसमें आप देख सकते हैं। चाहत से पहले चूम भिड़ चुकी है अविनाश के साथ, गाली दी थी, साला कहा था, उस पर अविनाश को भी गुस्सा आया और उसके बाद चूम ने जिस तरीके से गाली दी उस पर भी वो ट्रोल हुई थी। हालांकि उनके फैंस का ये भी मानना है कि वो गाली नहीं है। उसके बाद करणवीर ने भी कहा गाली दी थी अविनाश को, तो बातें बहुत बढ़ गई थी। लेकिन अब जब चाहत खाना बना रही थी तो रजत गैस बंद करते हैं और वहां से कुकर भी हटाते हैं। चूम आती है भागते हुए और जो बर्नर गैस पर जो स्टैंड होता है उसको भी वो उठा लेती है और अपनी कोहनी से वो चाहत को धक्का भी मारती हुई नजर आ रही है प्रोमो में। तो साफ तौर पर चूम जो है फिजिकल हुई है चाहत के साथ, धक्का भी मारा गया है और जो स्टैंड थे गैस के वो भी छीना झपटी हुई है, जिसके बाद चाहत को और गुस्सा आ गया, चाहत आउट ऑफ कंट्रोल हो गई और इसी हाथापाई से चाहत बहुत जोर जोर से चिल्लाने लगी कि मुझे खाना बनाने दो, मुझे भूख लगी है, भूख लगी है। पूरा घर वहां इकट्ठा हो गया। तो चूम ने फिजिकल फाइट पहले शुरू करी, हालांकि चाहत ने धक्के का जवाब नहीं दिया, वो अपने खाने बनाने में फोकस कर रही थी, शायद भूख बहुत ज़्यादा थी क्योंकि खाने की क्वांटिटी कम है, कंटेस्टेंट बहुत ज़्यादा हैं और चूम जो है एक तरीके से एक अलग ही रूप में अब सामने आ रही है और चाहत के साथ लोगों की सिंपैथी जुड़ती जा रही है। आप इस पूरे सिनेरियो को किस तरीके से देखते हैं, कमेंट कर जरूर बताइएगा।